Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कि एक निश क्या होती है, साथ ही साथ आपको 100 से ज़्यादा निशेस देने वाला हूं। निशेस की पूरी लिस्ट ही मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, जहां से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको किस निश में काम करना है। बहुत सारे लोगों को, इवन मेरे को भी, जब मैं एक न्यूबी था ब्लॉगिंग में तो मेरे को समझ में नहीं आ रहा था कि निश क्या होती है और निश क्यों ज़रूरी है, क्यों हम लोग को एक निश फाइंड करना है फिर उसी पे काम करना है। हम लोग मल्टी निश भी तो काम कर सकते हैं ना, तो निश फाइंड करके फिर क्यों उस पर काम करें। तो सारी कन्फ्यूज़न मैं आज के इस वीडियो के थ्रू आपकी दूर कर देने वाला हूं। अगर आप भी जानना चाहते हैं और कंफ्यूज हैं कि निश क्या होती है, तो ये कन्फ्यूज़न आज इस वीडियो के एंड होते होते आपकी एंड हो जाएगी। तो चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे और मैं आज आपको समझाने की कोशिश करूँगा प्रेजेंटेशन के थ्रू। ये मैं कुछ न्यू करने वाला हूँ ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। तो चलते हैं कंप्यूटर पे और समझते हैं कि निश क्या होती है। तो अब हम लोग आ गए हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पे। ये प्रेजेंटेशन मैंने खुद से बनाई है, तो इसका भी फीडबैक चाहिए मेरे को। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि निश क्या होती है और आपके लिए ये निश क्यों इम्पोर्टेंट है, किसी ब्लॉग के लिए ये निश क्यों इम्पोर्टेंट होती है और perfect niche kaise find करना है, और साथ ही साथ 100 से ज़्यादा निश आइडियाज़ मैं आपके लिए लाया हूं जो आपको वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव, अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना मस्ट है। कोई दिक्कत परेशानी है तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हो और ऐसी ही वीडियोस के लिए मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हो। तो आप समझ लेते हैं कि यार what is a niche exactly, एक निश क्या होती है। तो a blog niche is a specific topic you will write about on your blog. अब निश को कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं, उसको मैं एक वर्ड में, एक सेंटेंस में बताऊं तो निश कुछ भी नहीं होता बल्कि एक टॉपिक होता है। मतलब टॉपिक को ही हम निश कहते हैं और यही निश है। अब एग्जाम्पल के लिए जैसे video games, diet and fitness, movies and TV reviews, fashion, politics, ये असल में टॉपिक्स भी हैं और इन्हें हम निश भी कह सकते हैं। I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि निश क्या होती है। अब बारी आ जाती है कि why do you need a blog niche, किसी भी ब्लॉग के लिए निश क्यों इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपको तीन फायदे होते हैं जब आप किसी निश में काम करते हो। तो पहला फ़ायदा मिलता है आपको रैंकिंग का, दूसरा फ़ायदा मिलता है आपको एंगेजमेंट का और तीसरा फ़ायदा मिलता है आपको अर्निंग का। फ़ायदा कैसे मिलता है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब मान लो आपने एक ब्लॉग बनाया है, वो है वीडियो गेम्स निश में, और उसमें आपने 10 से ज़्यादा पोस्ट कर दिए हैं। अब कोई भी यूज़र आया आपके ब्लॉग में सर्च करके, कुछ भी कीवर्ड उसने सर्च किया, वो जैसे तैसे करके आपके ब्लॉग में पहुंचा। अगर आपका ब्लॉग एक ही कैटेगरी में है और आपने एक ही कैटेगरी में आर्टिकल्स डाल रखे हैं तो चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं कि जो यूज़र आपके वेबसाइट पर या फिर ब्लॉग पर आया है वो आपके दसों आर्टिकल को चेक करेगा और इससे आपके ब्लॉग की एंगेजमेंट बढ़ेगी, मतलब रिटेंशन बढ़ेगा। जब कोई यूज़र आपके ब्लॉग में ज़्यादा समय बिताता है तो ऑटोमेटिकली आपके ब्लॉग की जो रैंकिंग रहती है वो हायर हो जाती है, हाई हो जाती है। अगर मैं इसको एग्जांपल के साथ बताऊं तो मान लो आपने कोई ब्लॉग पोस्ट लिखा और उसको सोशल मीडिया में शेयर कर दिया। अब 10 यूज़र्स आए आपके Blog में और दसों यूज़र ने अच्छा खासा समय बिताया आपके Blog में, तो ऑटोमेटिकली आपको कुछ करना नहीं है, ऑटोमेटिकली गूगल उसको पुश करेगा, आपके Blog को पुश करेगा। अगर कल वो आर्टिकल 10वें नंबर पर रैंक हो रहा था तो आज वो पहले, दूसरे या फिर तीसरे पोजीशन तक पहुंच जाएगा। इसके चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं। अब इसके पीछे का रीज़न ये है कि जो बाकी ब्लॉग्स हैं उस पर यूज़र्स आ तो रहे हैं पर उतना समय नहीं बिता रहे जितना आपके Blog में बिता रहे हैं। तो जितनी देर तक यूज़र आपके Blog में ठहरता है, रुकता है, पढ़ता है, उतनी ज़्यादा आपकी रैंकिंग इम्प्रूव होती है और आपका Blog हायर और हायर रैंक करता है। जब आपका Blog हायर रैंक करता है तो ज़्यादा यूज़र्स आपके Blog में आते हैं, मतलब आपके वेबसाइट का ट्रैफिक काफ़ी बढ़ जाता है और जितना ज़्यादा ट्रैफिक बढ़ेगा आपकी अर्निंग भी उतनी ही बढ़ेगी। कई लोग परेशान रहते हैं और वो मुझसे पूछते हैं कि यार हमारा एडसेंस अप्रूव नहीं हो रहा है। ऐसे बहुत ही कम लोग मिले हैं मेरे को जो पूछते हैं कि यार भाई मेरे Blog में ट्रैफिक क्यों नहीं आ रहा है। तो ट्रैफिक क्यों नहीं आ रहा है ये एक सही क्वेश्चन मेरे को लगता है, और एडसेंस अप्रूव नहीं हो रहा है ये मेरे को इसके बारे में आंसर करने में बहुत बेकार लगता है, क्योंकि एडसेंस से भी आपकी अर्निंग तभी होगी जब आपके Blog में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक होगा। तो जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उनको मैं यही बोलूँगा कि यार एडसेंस के पीछे मत भागो, एडसेंस आज नहीं तो कल आपको मिल ही जाएगा, पर ट्रैफिक इम्पॉर्टेंट है और जब तक ट्रैफिक नहीं आएगा आपकी कहीं से भी कुछ भी अर्निंग नहीं होने वाली, ना तो एडसेंस से, ना तो गेस्ट पोस्टिंग से, ना तो बैकलिंक्स देने से और ना ही अफिलिएट मार्केटिंग से। Blog से पैसे कमाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हो तो मैं हर एक तरीके को बताऊंगा। 50% से ज़्यादा ऑडियंस मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करती, वीडियो देख के चले जाते हैं लोग। अगर आप भी जाने वाले थे तो यार मत जाओ, चैनल को सब्सक्राइब कर दो फिर जाओ। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि एक Blog niche क्यों इम्पोर्टेंट है। सबसे पहली बात तो आपको रैंकिंग अच्छी मिल जाती है और रैंकिंग अच्छी मिलती है तो ट्रैफिक ज़्यादा मिलता है और इंगेजमेंट बढ़ जाता है। अगर कोई भी यूज़र आपके एक Blog पोस्ट को पढ़ने आया था तो अब वो पूरे Blog को पढ़ेगा। तो जितनी अर्निंग आपको 10 यूज़र्स से होने वाली थी उतनी अर्निंग हो सकता है आपको 3-4 यूज़र्स से ही हो जाए और अर्निंग तो अच्छी खासी हो ही जाती है। अब आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि niche क्यों इंपॉर्टेंट है। अब बारी आती है कि हम niche kaise find kare, एक perfect niche kaise find kare. तो ये तरीका जो मैं आपको बताने वाला हूँ शायद ही अभी तक किसी ने बताया होगा। तो यहाँ पर तीन चीज़ें हैं जो आपको दिमाग में रखनी है। पहला तो है कि आप देखो कि आपका पैशन कहाँ है। सबसे पहले आपको अपना पैशन पता होना चाहिए। अलग-अलग लोगों का अलग-अलग पैशन होता है। यहाँ पर पैशंस की लिस्ट भी दे दी मैंने, चलो अगर आपको नहीं पता पैशन के एग्जांपल्स तो यहाँ पर आप देख सकते हो।
तो ये सारे पैशन होते हैं लोगों के। आप चाहो तो सिंपली आपका जो भी पैशन है उसमें अपना Blog स्टार्ट कर सकते हो, पर पर ऐसे ही अपने Blog को मत स्टार्ट कर दो। तीन क्वेश्चंस खुद से करने हैं आपको। वो तीन क्वेश्चंस कौन से हैं वो हम लोग वीडियो के एंड में देखेंगे, मतलब आगे इस वीडियो में देखेंगे। पर हाँ, ये चीज़ हो सकती है कि जिस भी कैटेगरी में आपका मन लगता है, आपका इंटरेस्ट है, आपका पैशन है, उसमें अपने Blog को स्टार्ट कर दो। अब बारी आ जाती है कि आप ये देखो कि आपका नॉलेज किस तरफ है। अगर मैं अपने केस में बताऊँ तो मेरे को नॉलेज था थोड़ा बहुत टेक में, क्योंकि मैं काफ़ी इंटरेस्टेड रहता हूँ इस कैटेगरी में, इसलिए मेरे को काफ़ी ज़्यादा तो नहीं पर हाँ ठीक ठाक ज्ञान था टेक में। तो मैंने जो अपना Blog था वो भी टेक कैटेगरी में ही स्टार्ट किया था। अब मान लो आपका पैशन भी नहीं है कहीं पे और आपका नॉलेज भी कहीं पे नहीं है, आपको कुछ भी नहीं आता, तो भी दिक्कत की बात नहीं है। आप सिंपली ये देखो कि प्रॉफिट किस में है, किस निश में अच्छे पैसे बनते हैं। अब ये दो चीज़ तो मैंने इसलिए बताई कि अगर यार आपका पैशन रहेगा तो उसको लोगों के साथ शेयर करने में आपको मज़ा आएगा, आपको जो नॉलेज रहेगी वो दुनिया के साथ शेयर करने में आपको मज़ा आएगा। पर ये दो चीज़ें अगर नहीं भी हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप सिंपली ये देखो कि किस निश में अच्छा प्रॉफिट है, सिंपली उस निश में अपना Blog स्टार्ट कर लो। ये तो हो गई एक बात। अब बारी आती है कि यार परफेक्ट niche kaise find kare, मेरे को ये कैसे पता चलेगा कि ये परफेक्ट निश है। तो मैं यहाँ पर एक अपना एग्जांपल दे के बताता हूँ, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। जैसे जो मेरा पैशन था वो भी था टेक, जो मेरे को नॉलेज था अपने पैशन की वजह से वो भी मेरे को टेक में आ गया था। और टेक कैटेगरी में प्रॉफिटेबिलिटी तो अच्छी है ही, तो जो टेक कैटेगरी है या फिर टेक निश है वो मेरे लिए एक परफेक्ट निश है। वो आपके लिए पॉलिटिक्स हो सकता है, मेरे लिए टेक था, वो आपके लिए पॉलिटिक्स हो सकता है, किसी और बंदे के लिए कुकिंग हो सकता है, किसी और बंदे के लिए फैशन हो सकता है। तो सबके लिए ये अलग-अलग रहेगा और किसी के लिए वो फैशन हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे फाइंड किया जाता है एक परफेक्ट निश, जो मेरा तरीका है, और लोगों का अलग-अलग तरीका होता होगा, मुझे नहीं पता। अगर अभी तक आप इस वीडियो पर बने हैं तो यहाँ पर मैं आपको एक काम दे रहा हूँ। काम यह है कि आप सिंपली अपने दिमाग में एक निश डाल लो, मतलब जो भी आपको लग रहा है कि मेरे को इस पे Blog स्टार्ट करना चाहिए, उसको अपने दिमाग में रख के खुद से तीन क्वेश्चन करो। Will I love writing about this one year and fifty plus post from now. इसका मतलब है कि क्या मैं इस पे एक साल तक काम कर सकता हूँ, और अभी से अगर माना जाए तो क्या पचास से ज़्यादा पोस्ट कर सकता हूँ, क्या मेरे को मज़ा आएगा इस पे जो भी आपके दिमाग में निश है उस पे काम करने में, क्या आप एक साल तक सेम एक ही कैटेगरी पे कंसिस्टेंट रह सकते हो। तो ये क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपको खुद से करना है। अगर उसका जवाब हाँ है तो उस निश को ध्यान में रखे रहो और फिर दूसरा क्वेश्चन करो। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि are there other people who want to read about this topic. जिस भी निश में आप अपना Blog स्टार्ट करने जा रहे हो, क्या आपके अलावा भी लोग उसमें इंटरेस्टेड हैं? क्योंकि एट the end जब तक आपके Blog में विजिटर्स नहीं आएंगे आपकी अर्निंग नहीं होगी, ना तो एडसेंस से ना किसी अदर प्लेटफॉर्म से, ठीक है। अगर इसका आंसर भी यस है तो बढ़ते हैं हम लोग तीसरे क्वेश्चन की तरफ। तीसरा क्वेश्चन ये है कि can I make money from this niche, क्या मैं इस निश से पैसे बना सकता हूँ? जो भी निश आपके दिमाग में है तो आपको सिंपली यही पूछना है कि क्या मैं इस निश से पैसे बना सकता हूँ? अगर हाँ तो किस किस तरीके से मैं पैसे बना सकता हूँ। अगर आप उस निश से पैसे बना सकते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि आप एडसेंस से पैसे कमाने जा रहे हो या फिर अफिलिएट से या फिर गेस्ट पोस्टिंग से, ठीक है। तो आपको ये डिसाइड करना पड़ेगा पहले कि आप किस तरीके से पैसे बनाओगे और उसी के अकॉर्डिंग आपको एक्ट करना पड़ेगा और ब्लॉग पोस्ट लिखनी पड़ेगी। तो कंक्लूजन यही है यार, जो भी मैंने बताया वो एक तरीका है perfect niche को फाइंड करने का। और अगर आपको सौ से ज़्यादा निश आइडियाज़ चाहिए तो सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो या फिर गूगल में टाइप करो हिंदी बिजनेस हब, मेरे वेबसाइट पे जाना है और वहाँ पर आपको सौ से ज़्यादा निशेस की लिस्ट मिल जाएगी। सबसे टॉप पे जो आर्टिकल होगा वहाँ पे मैंने सौ से ज़्यादा निशेस बताई हैं, सिंपली जाके आप चेकआउट करो। और अगर चाहो तो उन पर भी आप अपने ब्लॉग स्टार्ट कर सकते हो। आपको हिंदी में करना है आप हिंदी में करो, इंग्लिश में करना है हिंदी इंग्लिश में करो, मैंने पूरी लिस्ट दे दी है। तो इस एफर्ट के लिए लाइक हो जाना चाहिए। कोई दिक्कत परेशानी है तो आप मेरे को कमेंट में पूछ सकते हो। इवन आप मेरे से इंस्टाग्राम में कनेक्ट हो सकते हो और वहाँ पे भी क्वेश्चंस कर सकते हो, मैं सभी का रिप्लाई करता हूँ, आपका भी करूँगा। वीडियो पसंद आई तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.